बीए पार्ट फ़र्स्ट के विद्यार्थियों, इसी क्रम में आज हम अपरदन चक्र की बात करेंगे। तो एग्ज़ाम में जो सवाल आता है वो ये आता है कि डब्ल्यू एम डेविस के अपरदन चक्र को परिभाषित करें, डेढ़ नंबर में आ जाता है, या डब्ल्यू एम डेविस के अपरदन चक्र का आलोचनात्मक वर्णन कीजिए। इंपॉर्टेंट सवाल है ये। तो सर्वप्रथम हम इसकी यदि जानकारी दें, इंट्रोडक्शन की बात करें तो डेविस महोदय ने अठारह सौ निन्यानवे में भौगोलिक चक्र की संकल्पना का प्रतिपादन किया था। और भौगोलिक चक्कर क्या है? भौगोलिक चक्र समय की वह अवधि है जिसके अंतर्गत उत्थित भूखंड अपरदन के प्रक्रम द्वारा प्रभावित होकर एक आकृति विहीन समतल मैदान में बदल जाता है। ये उन्होंने भौगोलिक चक्र की एक परिभाषा, परिभाषित किया है कि भौगोलिक चक्र समय की वह अवधि है जिसमें जो भूखंड है अपरदन की प्रक्रिया से प्रभावित होकर एक आकृति विहीन समतल मैदान या पेनिप्लेन में बदल जाता है। इस तरह डेविस के, डेविस ने स्थल रूपों के विकास में चक्रीय पद्धति का अवलोकन ऐतिहासिक परिवेश में किया है। उन्होंने बताया कि स्थल रूपों के निर्माण एवं विकास में <clears throat> स्ट्रक्चर, संरचना, प्रक्रम तथा समय या अवस्था का <clears throat> प्रभाव होता है। इस आधार पर डेविस ने प्रतिपादित किया कि स्थल रूप, संरचना, प्रक्रम तथा समय का प्रतिफल होता है। ये इसकी परिभाषा है, या ये भी कह सकते हैं कि landscape is a function of structure, process and time. ये परिभाषा डेढ़ नंबर में पूछ लेते हैं कि स्थल रूप, संरचना, प्रक्रम तथा समय का प्रतिफल है। ये डेविस की अपरदन चक्र की परिभाषा है। इन तीनों कारकों को, ये तीनों कारक कौन से हैं? संरचना, प्रक्रम तथा समय को डेविस ने त्रिकूट के नाम से भी जाना है। अतः डेविस ने ये बताने का प्रयास किया है कि उत्थान और अपरदन की बात की उन्होंने, और उत्थान और अपरदन में डेविस ने कहा है कि जब तक उत्थान भूखंड में या स्थलखंड में उत्थान होता है तब तक उत्थान प्रारंभ होता है, और जब तक उत्थान चलता है तब तक अपरदन नहीं होता है। ये उन्होंने अपनी कंसेप्ट की और यही जाके आगे जाके उसकी आलोचना का भी कारण बनी। उनका कि उत्थान स्थलखंड में उत्थान के साथ, उत्थान के साथ प्रारंभ, अपरदन चक्कर स्थलखंड में उत्थान के साथ प्रारंभ होता है। उत्थान की अवधि छोटी होती है लेकिन तीव्र गति की होती है, मतलब फास्ट गति से उत्थान होता है, उन्होंने ये बताया। और जब तक उत्थान चलता रहता है अपरदन प्रारंभ नहीं होता है। और ये प्रकृति कभी भी वेट नहीं करती कि किसी स्थलखंड का कि ये जब उसका यदि उत्थान हो रहा है तो उस पर इरोजन नहीं होगा, ये संभव नहीं है, वही इसका आलोचना का। लेकिन ये मान के चलते हैं कि उसने ये बताया कि उत्थान होता है तब तक अपरदन नहीं होता है, परंतु जैसे ही उत्थान पूर्ण हो जाता है अपरदन प्रारंभ हो जाता है और वह चक्र के अंत तक चलता रहता है। मतलब उत्थान पूर्ण हो गया, इरोजन प्रारंभ हो गया और वो इरोजन चक्र के अंत तक जो अंतिम स्टेज है, जिसमें जब तक पेनीप्लेन नहीं बन जाते हैं, मोनोडॉक्स नहीं बन जाते हैं, तब तक वो अपरदन चलता रहता है। ये डेविस की संकल्पना है। डेविस ने अपने जो चक्र को है वो तीन भागों में बांटा है, तीन तीन भागों में बांट के उसको कार्य किया है और उसको तीन स्टेज बताई है, ये कह सकते हैं, एक तरुणावस्था, एक प्रौढ़ावस्था और एक जीर्ण अवस्था। और उसके बाद में जीर्ण अवस्था के बाद ये मोनोडॉक्स बन के ये पेनिप्लेन्स में परिवर्तन हो जाता है। लेकिन डेविस का भौगोलिक चक्र ये मॉडल है निम्न मान्यताओं पर आधारित है। नंबर एक, स्थल रूप अंतर्जात एवं बहिर्जात कारकों की पारस्परिक क्रिया का प्रतिफल है। मतलब ये जो लैंडस्केप बन रहे हैं वो एंडोजेनेटिक और एक्सोजेनेटिक जो फोर्सेस हैं या फैक्टर्स हैं उनका रिटर्न है, प्रतिफल होता है, ये उसने बताया है। दूसरा उसने कहा कि स्थल रूपों का विकास इस तरह से क्रमिक रूप में होता है कि पर्यावरणीय जो दशाएँ हैं उसमें स्थल रूपों का अनुकूल व्यवस्थित क्रमबद्ध और अनुक्रम उत्पन्न होता है। तीसरा उन्होंने कहा कि नदियाँ तब तक अपनी घाटी को गहरा करती रहती हैं। मतलब रिवर्स का इसमें प्रोसेस है कि जब तक नदियाँ घाटी को गहरा करती रहती हैं जब तक कि वो एक ग्रेडिड फॉर्म में नहीं आ जाए, मतलब क्रमबद्ध क्रम में नहीं आए जब तक वो नदियाँ का प्रोसेस चलता रहता है। चौथा उन्होंने बताया कि स्थलखंड का उत्थान तीव्र गति से लघु अवधि में पूर्ण हो जाता है। ये उसने शुरू में मैंने हमने जिक्र किया है, लेकिन इसकी मान्यताओं में भी है कि स्थलखंड का उत्थान तीव्र गति से मतलब शॉर्ट पीरियड के अंदर पूर्ण हो जाता है। डेविस ने ये व्यक्त भी किया है कि जो परिस्थितिवश या अन्य परिस्थितियों में भी मंद गति से भी उत्थान हो सकता है। ये इसमें साथ बताया कि हो सकता है कहीं और फॉर्मेशन इस तरह की बनी हुई हो तो उसमें मंद गति से भी उत्थान होता है, लेकिन पूर्ण हो जाता है। और नेक्स्ट उन्होंने बताया कि जब तक उत्थान समाप्त नहीं हो जाता, ये प्रक्रिया मैंने पहले ही बता दी है कि जब तक उत्थान समाप्त नहीं हो जाता तब तक अपरदन प्रारंभ नहीं होता है। तो इसके आधार पर डेविस ने ये अपने विचार व्यक्त किए हैं। इन विचारों के आधार पर डेविस ने अपने जो भौगोलिक चक्र या अपरदन चक्र को तीन अवस्थाओं में उसने बांटा है। नंबर एक तरुण अवस्था, नंबर दो प्रौढ़ावस्था और नंबर तीन जीर्ण अवस्था। तरुण अवस्था में क्या स्थिति है कि इसमें स्थलखंड के स्थान की समाप्ति के बाद अपरदन प्रारंभ होता है। ये पहला स्टेज है जिसमें उन्होंने बताया कि स्थलखंड में यदि उत्थान कंप्लीट हो गया है, एक चरण सीमा पे पहुंच गया है, उसके बाद ही अपरदन प्रारंभ होता है। पहाड़ियों के शिखर तथा जल विभाजकों के शिखरी भाग अपरदन से प्रभावित नहीं होते हैं, क्योंकि प्रारंभ में सरिताएं छोटी तथा दूर दूर होती हैं और इन लघु सरिताओं में ही उद्गम की ओर अपरदन होता है, जिस कारण कि उनकी लंबाई निरंतर बढ़ती जाती है। इस प्रक्रिया को उसने सरिता दीर्घीकरण भी कहा है। तो ये पहली स्टेज है। दूसरी स्टेज उन्होंने बताया है कि प्रौढ़ावस्था। प्रौढ़ावस्था के प्रारंभ होने की होते ही पार्श्विक अपरदन या लेटरल इरोजन पर वहाँ ये हम ये कह सकते हैं कि वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल था, हॉरिजॉन्टल इरोजन था और प्रौढ़ावस्था आते ही या लेटरल इरोजन प्रारंभ हो जाता है। लेटरल इरोजन इसका प्रौढ़ावस्था में होता है, अर्थात घाटियों की चौड़ाई बढ़ने लगती है। इस क्रिया को घाटी का चौड़ा होना भी कहते हैं। और तीसरी जो अवस्था है वो जीर्णावस्था की है। ये निम्नवर्ती या लंबवत अपरदन का स्थगन हो जाता है और जीर्णावस्था प्रारंभ हो जाती है, परंतु पार्श्विक अपरदन तथा घाटी की चौड़ाई होने का कार्य भी, भी जारी रहता है। जल विभाजकों के आकार में मतलब अक्षय या अपरदन के कारण ह्रास होने लगता है। इस प्रकार की जो प्रक्रिया उन्होंने डेविस ने बताया कि तीन अवस्थाओं से होके और ये अंत में ये मोनाडॉक होते हुए पेनिप्लेन्स की स्थिति में ये बन जाता है। यह हम ये कह सकते हैं कि डेविस के इस जो जीर्णावस्था में ही मोनाडॉक की संज्ञा दी गई है। मोनाडॉक्स का नामकरण संयुक्त राज्य अमेरिका के न्यू हैम्पशायर की मोनाडॉक पहाड़ी के नाम से किया गया है। तो ये मोनाडॉक पहाड़ी यूएसए के अंतर्गत है। इस आधार पर डेविस के यदि हम भौगोलिक चक्र के यदि मूल्यांकन की बात करें, क्रिटिसिज्म की बात करें, तो उसमें डेविस के जो भौगोलिक चक्र को विश्व स्तर पर व्यापक मुक्त समर्थन एवं ख्याति मिली थी। प्रतिपादन काल 1899 था से लेकर 1950 तक सिद्धांत का मतलब अच्छा लोगों में रेस्पॉन्स रहा। यद्यपि वर्तमान समय में भी इस सिद्धांत की आलोचकों की संख्या इतनी अधिक नहीं नहीं हो सकी है कि समर्थन अल्पसंख्यक हो गए हैं। तथापि आलोचकों भी डेविस के उद्धरणों को लेकर यह हम कह सकते हैं कि सबसे पहले यदि इरोजन की बात की है तो डेविस ने ही की है। और इसके प्रभावी पक्षों की बात करें और सिद्धांत के कमज़ोर पक्षों की बात करें तो ये दोनों बातों के आधार पर हमें ये पता लगता है कि जैसे भी हुआ उसने शुरू में ये गलती की है कि अपरदन के साथ उत्थान प्रारंभ नहीं होता है, उत्थान के साथ अपरदन प्रारंभ नहीं होता है, इस कमी को लेकर उसकी कुछ समस्याएँ रही हैं, लेकिन फिर भी इसको आज भी डेविस के इस अपरदन चक्र को सराहाया जाता है। तो यदि प्रभावी पक्ष की बात करें तो डेविस का मॉडल अत्यधिक सरल तथा व्यवहार व्यवहारपूर्ण है। नंबर दो, डेविस ने अपने मॉडल को जो है रोचक एवं सशक्त शैली में कहते हैं प्रस्तुत किया है। तीसरा, डेविस का मॉडल व्यापक स्तर पर व्यापक स्तर पर क्षेत्र अध्ययन से प्राप्त परिणामों पर आधारित है। नंबर पाँच, डेविस के सिद्धांत ने तत्कालीन भूविज्ञान में प्रचलित विकासीय विचारधारा को भरपूर समर्थन प्रदान किया है। और अंतिम है, डेविस के सिद्धांत में स्तरों के विकास से संबंधित भारी कथन तथा पिछली घटनाओं की की पुनर्रचना तो दो, दोनों की सामर्थ्य है। तो इस आधार पर ये प्रभावी पक्ष हैं, इसके फेवर के प्रमाण हैं। इस सिद्धांत के कमज़ोर जो है पक्ष हैं या इसकी आलोचना की हम बात करें तो उसके निम्नलिखित पॉइंट्स हम कह सकते हैं, इसमें कंसिडर किए जाएँगे। नंबर एक, डेविस ने कहा कि उत्थान की संकल्पना मान्य नहीं है, क्योंकि उसने कहा कि डेविस ने कहा कि अल्पकालीन त्वरित दर से ही उत्थान की बात कही है, जबकि प्लेट विवर्तन सिद्धांत के अनुसार उत्थान की प्रक्रिया सतत चलती रहती है, इसकी दर अत्यंत मंद होती है। मतलब ये जस्ट उल्टा हो गया है, क्योंकि प्लेटनिक सिद्धांत कहते हैं कि जो स्थान की प्रक्रिया है वो मंद गति से होती है, धीमी गति से होती है और दर अत्यंत चलती रहती है, सतत गति चलती रहती है। दूसरा पॉइंट उन्होंने कहा कि डेविस ने उत्थान और अपरदन के बीच संबंधों की संकल्पना भ्रामक है भ्रामक है। अपरदन उत्थान की समाप्ति की प्रतीक्षा नहीं कर सकता। ये सबसे महत्वपूर्ण इसकी आलोचना है। उनका है कि उत्थान प्रारंभ समाप्त होने पर ही अपरदन प्रारंभ होता है। इस चीज़ में डेविस का आलोचना का शिकार हुए हैं। अपरदन की भी प्रारंभ हो जाता है, लेकिन डेविस ने इस समाप्ति के संदर्भ में कहते हैं स्पीक्शन देते हुए कहा है कि उत्थान की अवस्था से अपरदन को दो कारकों में से अलग किया जा सकता है। डेविस के तीसरे भौगोलिक चक्र की तीनों अवस्थाओं, तरुणावस्था, प्रौढ़ावस्था तथा जीर्ण, ये तीनों गुजरने के बाद समाप्ति के लिए स्थलखंड को दीर्घकाल तक स्थिर दशा में रहना होगा, परंतु प्लेट विवर्तन सिद्धांत के अनुसार स्थलखंड की दीर्घकालीन स्थिरता संभव नहीं है। यह भी महत्वपूर्ण इसकी आलोचना हुई, क्योंकि स्थलखंड सदा गतिशील रहे हैं और भूपटल विवर्तनिक घटनाओं से सदा प्रभावित होते रहे हैं। डेविस का इसके स्पष्टीकरण में ये कहना है कि चक्र की पूर्ण समाप्ति के लिए यदि स्थलीय भूपटलीय स्थिरता संभव नहीं हो नहीं हो पाती तो पुनः उत्थान होने के कारण अपरदन चक्र में व्यवधान हो जाएगा तथा नया अपरदन अपरदन चक्र प्रारंभ हो जाएगा। डेविस नेक्स्ट है, डेविस के मॉडल में समय को आवश्यकता से अधिक महत्व दिया है। वास्तव में डेविस का मॉडल समय आधारित मॉडल है, इसलिए पैंक ने अनुसार स्थल रूपों में समय के परिवेश में अनुक्रमिक विकास नहीं होता है। और अंतिम जो इसकी आलोचना है वो यमन स्टालर, वो जे टी हैक और आर जे चोरले आदि ने डेविस द्वारा प्रस्तुत स्थल रूपों के ऐतिहासिक विकास की संकल्पना को अस्वीकृत करते इसे गतिक संतुलन सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। अतः स्थल रूपों के विकास से संबंधित जो गतिक संतुलन सिद्धांत अब चक्रीय संकल्पना को डेविस के भौगोलिक चक्र के विकल्प के सिद्धांतों ने से अधिक समर्थन नहीं दिया है। तो इन आधार पर इन आलोचनाओं के आधार पर डेविस का जो सिद्धांत की आलोचना की गई और उसकी जो कमियाँ थी, उन कमियों को आगे चलकर जो जर्मनी के विद्वान हैं वाल्टर पैंक, उन्होंने इस कमियों को देखते हुए अपना अपरदन चक्कर प्रारंभ किया। वो नेक्स्ट टाइम हम ये उसमें करवाएँगे। Thank you.